नमस्कार दोस्तों, थंबनेल देख के तो आपको समझ में आ गया होगा कि आज क्या बनने वाला है। तो जी हाँ, बिल्कुल सही आपने पढ़ा, आज बनने वाला है LAZY PASTA जो हॉस्टल के बच्चों के लिए डेडिकेटेड है। तो इसके लिए सबसे पहले एक लीटर पानी लेंगे, इसे बॉईल होने देंगे और उसके ऊपर मैं डालूँगी एक चम्मच oil और हाफ टी स्पून नमक। इसके बाद मैंने एक कप मेजरिंग कप से एक कप पास्ता लिया है। इसे सात से आठ मिनट लग जाते हैं पकने में। अलग-अलग पास्ता अलग-अलग टाइम लेती है, कोई जल्दी पास्ता बन जाती है, कोई लेट से पकती है। तो आप देख लो दबने लगे, इसका मतलब पक चुका है। सात मिनट के बाद हमारा पास्ता बन चुका है। इसके नल के नीचे छलनी में डाल के थोड़ा ठंडे पानी से धो लेंगे, जिससे कि इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगी। अभी चलिए थोड़ा सा oil डालेंगे हम, बिल्कुल थोड़ा सा वन टीस्पून से भी कम oil डाला है। इसमें एक छोटा साइज़ का onion बारीक कट करके डाल दिया है। onion optional है, आप चाहो तो डालो, नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं, आप ऐसे भी डायरेक्ट Pizza pasta sauce के साथ बना सकते हो। आपको तो पता ही है पास्ता बहुत तरीके से बनता है, जैसे कि red sauce pasta, white sauce pasta, और ये है बहुत ही आसान तरीके से बनने वाला पास्ता Pizza sauce के साथ हम बनाने वाले हैं, जो बहुत ही आसानी से बन जाती है। ये उन लोगों के लिए है जो कुकिंग पसंद नहीं करते या बाहर हॉस्टल में रहते हैं, जो इनको बाहर का खा खा के बोर हो चुके हैं, घर के खाना चाहते हैं और हेल्थ, थोड़ा हेल्दी तो नहीं बोल सकते पास्ता को, लेकिन बाहर के खाने के अपेक्षा तो ये हेल्दी होती ही है। अभी देखिए इसमें मैं थोड़ा सा Oregano डालूँगी, आपके पास पिज़्ज़ा सीजनिंग है तो वो भी डाल सकते हैं, और थोड़ा सा Chilli flakes डालूँगी और वन फोर्थ से भी बिल्कुल कम, दो चुटकी जैसा आ, हम इसमें black pepper powder डालेंगे। इसको बीस से तीस सेकंड तक इस तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए पास्ता इसका थोड़ा ग्रेवी थिक होने के लिए हमने जो पास्ता बॉईल किया था वो पानी दो चम्मच लगभग डाला है, और इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे जो पास्ता हमने 1 कप बॉईल किया था वो। तो देखिए इसमें डाल देना है और मिक्स कर देना है। ये बनके बहुत ही आसान तरीके से बनके तैयार हो जाएगी और इसका टेस्ट भी रेड सॉस पास्ता जैसा आएगा और ये खाने में भी अच्छा लगेगा और बनाने में भी बहुत आसान है। थोड़ा सा चीज़ ग्रेट किया हुआ है और उसको उसमें हम डालेंगे और थोड़ा सा चीज़ हम बचा लेंगे जिसे ऊपर से गार्निश करेंगे। इस तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए आसानी से बन गया है और जो चीज़ हमने बचाया था उसे ऊपर से गार्निश कर लेंगे। आपको मैं बताना चाहूँगी ये LAZY PASTA मेरी बेटी ने बनाया है, जो अपने फ्रेंड लोगों के लिए वो बनाई है। और उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.